नमस्कार दोस्तो आज की रेट में बात करेंगे विकास एकोटेक शेयर की दोस्तो बात कीज़े प्रिवेश टडिंग्शन देखी तो 16% के उपर का धमाका देखने को मिला है और स्टॉक दोस्तो अल्मूस्ट ट्रॉंग ब्रेकाउट के आसपास है इससे पहले भी बड़ी त एक्जेक्ट चार रुपे के लेवल से ही छोटा मुटा सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है लेकिन जिस तरह से भी पैटर्न चाट पैटर्न देखने को मिला है इससे पहले भी दोस्तो सेलिंग प्रेशर देखने को मिला था सेलिंग प्रेशर के बाद ऊपर के दे सकता है again higher high pattern बन रहा है लगाता तो नीचे की लवर पर दोस्तों भी यहां से support लेवल के अगर बात की जाए तो 375, 380 का immediate support का काम करेगा और 340 के ऊपर जब तक है तब तक upside की जी संभावना बनी हुई है तो यहां से अगर correction देखने को भी मिला तो 340 तक का correction दिखा सकता है यह important support का काम करेगा तीन रुपे 40 पैसे तीन रुपे 50 पैसे का level लेकिन breakout के अभी संभावना बनी हुई है stock ने गिरावट के साथ अभी bond back कर दिया है वो भी बड़ी देजी के साथ तो 4 रुपे के ऊपर breakout होने के बाद कहां तक के target दिखा सकता है उसको भी अभी अपन discuss कर लेते हैं तो यहांते दोस्तों गर गिरावट के अगर बात की जाए तो इससे पहले बड़ी गिरावट देखने को मिली थी और stock ने दो बार इससे पहले भी rejection लिया है almost 7 रुपे और 8 रुपे के level से 7 रुपे 7 रुपे 40 पैसे के level से तो यह जो है दोस्तों यह किसका important level है अ अभी अगर आपने खरीददारी की हुए तो इससे पहले भी आपने देखाऊगा downtrend देखने को मिला था इसी लेवल से अप्ट्रेंड के साथ 7 रुपे तक के ही again target देखने को मिली थे again stock ने इसी लेवल से rejection लिया तो यह जो हाई है दोस्तों इस बार क्योंकि stock ने रिटेश करकि इसी लेवल से rejection लिया है तो इसबा स्टॉक 7 रुपे के ऊपर भी breakout दे सकता है तो अभी अगर आपने खरीददारी की हुए चार रुपे के ऊपर अगर स्टॉक यहां से breakout दे गया तो उसके बाद जो next target बनेगा हो रहेगा चार रुपे 80 पैसी से लेकर 5 रुपे का ले दिखा सकता है